क्या आप रेलवे में pharmacist की जॉब करना चाहते हैं? आप जानना चाहते हैं कि एज अ pharmacist मैं रेलवे में किस तरीके से जॉब कर सकता हूं? आज के इस वीडियो में सारी इंफॉर्मेशन मैं आपको दूंगी पूरी डिटेल में। डिटेल में बात करेंगे आज Railway Pharmacist के बारे में। Hey everyone, this is Sakshi Rajput and welcome to BSP Pharmacy। और आज के इस वीडियो में Railway Pharmacist से रिलेटेड तो आपके जितने भी कंफ्यूजन होंगे, क्वेरीज होंगी, वो सब क्लियर हो जाएंगी। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं, अगर आप Railway Pharmacist के लिए अपीयर करना चाहते हैं, Railway Pharmacist में बनना चाहते हैं, तो उसके लिए एलिजिबिलिटी क्या होगी। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो होता है वो होता है D pharm, diploma in pharmacy अगर आपने किया हुआ है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो b pharma वाले तो ऑब्वियसली कर सक, कर ही सकते हैं, उनके लिए तो कोई एक्सेप्शन नहीं। उसके बाद बात कर लेते हैं पोस्ट। पोस्ट जो इसकी निकलती है वो पैरामेडिकल के नाम से, पैरामेडिकल का जो फोल्डर होता है उसी के अंदर इसकी पोस्ट निकलती है। पैरामेडिकल के अंदर ही पोस्ट का नाम जो होता है वो होता है pharmacist ग्रेड थर्ड के नाम से ये पोस्ट निकलती है। उसके बाद अगर मैं एज की बात करूं तो 21 से 35 साल तक की आपकी एज होनी चाहिए, तो आप इसका फॉर्म भर सकते हैं। उसके बाद अगर मैं किस मोड पे पेपर होता है, तो अब इसका जो पेपर होता है वो ऑनलाइन मोड पे होता है, कंप्यूटर, कंप्यूटर बेस्ड होता है। अगर इसकी मार्किंग की मैं बात करूं तो वन थर्ड इसकी मार्किंग होती है, मतलब पॉइंट थ्री थ्री परसेंट इसकी नेगेटिव मार्किंग होती है। हंड्रेड क्वेश्चन आते हैं, क्वेश्चन कितने आते हैं, सारे के सारे एमसीक्यूज होंगे, हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, जिनमें से सेवेंटी परसेंट आपका रहेगा फार्मा का पोर्शन और थर्टी परसेंट रहेगा आपका जनरल अवेयरनेस हो गया, जनरल साइंस हो गया, साथ ही साथ करंट अफेयर हो गया, रीजनिंग हो गया, ये रहेगा आपका बाकी के थर्टी परसेंट में। उसके बाद अगर मैं बात करूं, जो ये वैकेंसीज होती हैं ये आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर आता है आपका रेलवे, तो ये सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर ही वैकेंसीज जो जॉब होती है आपकी वो सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर होती है। अब ये जॉब्स जो होती हैं Railway Pharmacist की, ये बहुत सारी कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी आती हैं। तो कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे भी अगर कोई भी जॉब निकलती है रेलवे में तो उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अगर मैं सब्जेक्ट्स की बात करूं कि आपकी जो पकड़ होनी चाहिए वो कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पे होनी चाहिए, एग्जाम इजी आता है हार्ड आता है, उसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो जो आपकी पकड़ होनी चाहिए वो कौन-कौन से सब्जेक्ट पे होनी चाहिए, तीनों सब्जेक्ट जो होते हैं पीपीपी, मतलब फार्माकोलॉजी, फार्मास्यूटिक्स, फार्माकोग्नोसी, ये तीनों हीरो सब्जेक्ट हैं अपने फार्मेसी के। तो इन तीनों पे तो आपकी पकड़ पूरी तरीके से होनी ही चाहिए। ये तीनों सब्जेक्ट अगर आपके क्लियर है तो मतलब फार्मेसी वाला पोर्शन आप बहुत हद तक क्लियर कर लेंगे। अब मैं बात करूंगी जो स्टूडेंट है b pharm वाले, अगर वह अपीयर करना चाहते हैं एज अ Railway Pharmacist तो उन्हें दो सब्जेक्ट अपने बहुत स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे, डीएसबीएम और दूसरा hospital management, hospital and clinical pharmacy या फिर हॉस्पिटल मैनेजमेंट। ये जो दो सब्जेक्ट हैं ये आपको पूरे अपने क्या करने पड़ेंगे, स्ट्रॉन्ग करने पड़ेंगे। क्यों? क्योंकि ये दोनों सब्जेक्ट आपके b pharm में नहीं होते हैं, लेकिन इनमें से क्वेश्चंस, काफी क्वेश्चंस इनमें से पूछे जाते हैं। अगर कोई भी आपकी pharmacist की एज अ गवर्नमेंट सेक्टर में जॉब निकलती हैं, कोई भी गवर्नमेंट pharmacist की जो भी जॉब निकलती है वो हॉस्पिटल में हो सकती है, वो आपकी किसी भी डिफेंस में हो सकती है, आपकी रेलवे में हो सकती है, कहीं भी हो सकती है। जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम होते हैं pharmacist के गवर्नमेंट जॉब के लिए, मेनली उनमें आता है पूरा सिलेबस डी फार्म का। अगर आपने डी फार्म का सिलेबस पढ़ लिया, diploma in pharmacy का सिलेबस पढ़ लिया, इजीली आप क्रैक कर लेंगे। अब साथ ही साथ मैं बता दूं आपको कि एग्जाम क्रैक करना ज्यादा हार्ड नहीं होता है। जो ये आपका pharmacist का एग्जाम होता है, जो रेलवे में हो गया या फिर कहीं भी अगर गवर्नमेंट में जो जॉब निकलती है, ज्यादा टिपिकल नहीं होता है एज कंपेयर टू, अगर मैं कंपेयर करूं नाइपर से और जीपैट से, उससे बहुत ईजी होता है किसी भी pharmacist का एग्जाम। अब हो क्या जाता है, क्योंकि ये वैकेंसीज ऐसी हैं, आपने बी फार्म किया तो ऐसा तो नहीं है हमारे लिए यहाँ पे वैकेंसी बैठी हुई कि आओ भैया तुमने कर लिया, मैं यहाँ पे बैठी हुई हूँ, मुझे आके तुम इसमें अपीयर करो और जॉब ले लो, ऐसा तो नहीं है। आपने अभी बी फार्म कंप्लीट की, डी फार्म कंप्लीट की, अब उसके एक साल बाद वैकेंसी आ रही है, है ना, छह महीने बाद आ रही है, तो लेकिन अब आप छह महीने घर पे तो बैठे नहीं रहोगे। जैसे ही आपने कंप्लीट किया आप क्या करने लगते हो, जॉब करने लगते हो। तो वो जो एक बोल सकते हैं कोरिलेशन होता है ना स्टडी से, वो आपका टूट जाता है, फ्लुएंट टूट जाता है। तो जब छह महीने बाद आप वही चीजें, जो हमारा दिमाग तो ऐसा है कि वो इतना आलसी होता है कि अगर हम भूलना चाहे कोई भी चीज तो वो एक हफ्ते में पंद्रह दिन में हम भूल सकते हैं। तो जो चीजें हमारे रेगुलर नहीं रहेगी तो वो चीजें हमें याद भी नहीं रहेगी, छह महीने बाद हमें फिर से पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है सब कुछ भूल जाएंगे, पढ़ेंगे तो याद आ जाएगा, लेकिन हाँ ऐसा है कि जो एक रहना चाहिए कि हम उसके कांटेक्ट में कंटिन्यूअसली नहीं रहेंगे, तो इसकी वजह से वो टिपिकल लगता है। अदरवाइज अगर ऐसा हो कि आपने अभी बी फार्मेसी किया, रेगुलर बेसिस पे किया, डी फार्मेसी किया, रेगुलर बेसिस पे किया और आपके कंसेप्ट क्लियर हैं, तो आप इजीली वो एग्जाम क्रैक कर लेंगे। बहुत ईजी और कॉमन क्वेश्चंस उसमें पूछे जाते हैं, ठीक है। अब आपको जो काम करना है वो अपने करंट अफेयर्स पे करना है, अपने जनरल नॉलेज पे करना है, अपनी रीजनिंग वगैरह पे करना है, जो कि तीस परसेंट आना है भाई, वहां से तीस परसेंट बहुत बैठता है। तो उसके लिए आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ सकते हैं, जो ऐसे ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं जो जिन्हें आप विजिट कर सकते हैं। अब तो ऑनलाइन भी न्यूज़पेपर्स आते हैं जिससे कि आपको जो करंट अफेयर्स चल रहे हैं उनका पता चल सके, माइंड के अवेयरनेस के लिए स्किल्स सीख सकते हैं। तो उसके लिए आपको अवेयर रहना पड़ेगा। साथ ही साथ अब हमें पता कहाँ से चलेगा कि वैकेंसी आई या नहीं है। पहली बात तो एक दो साल में ये वैकेंसीज आती हैं गवर्नमेंट की, और अगर आती भी हैं तो इनका हमें पता नहीं चल पाता है। तो इसके लिए आपको आदत डालनी पड़ेगी जो ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं उन्हें विजिट करने की। जैसे कि अगर रेलवे की आपको देखनी है तो आरआरबी की ऑफिशियल वेबसाइट पे आप सर्च करते रहे, देखते रहे, डेली एक बार खोल के देखें, सरकारी रिजल्ट डॉट कॉम डेली एक बार खोल के देखें, फार्मा ट्यूटर जो मैंने वेबसाइट का पूरा बताया था आपको, वो वेबसाइट इतनी बेस्ट है, कोई भी प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में, सेंट्रल गवर्नमेंट सेक्टर में कहीं भी जॉब निकल रही है वो आपको वहां से इंफॉर्मेशन मिल जाएगी, तो वो आप फॉलो कर सकते हैं। तो इस तरीके के अगर आप पेजेस फॉलो करेंगे, वेबसाइट्स फॉलो करेंगे तो आपके लिए इजी हो जाएगा। जहां भी वैकेंसी निकलती है आप उसके लिए अपीयर कर सकते हैं, आप उसका फॉर्म भर सकते हैं और एग्जाम अपीयर हो सकता है, आप एग्जाम में अपीयर कर सकते हैं। तो होप सो मेरा ये वीडियो आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा हो। अगर रहा हो तो प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, जिससे कि बाकी स्टूडेंट्स को भी इंफॉर्मेशन मिल सके। मिलेंगे नेक्स्ट इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। उससे पहले अगर आप b pharma के स्टूडेंट हैं ना, तो आपके लिए हमारे पास अवेलेबल है हमारी एप्लीकेशन पे B BSP pharmacy application है हमारी, जहां पे हम आपको फार्मा का कंप्लीट स्टडी मटेरियल प्रोवाइड करवाते हैं भाई, फर्स्ट सेम से एट्थ सेम तक का। जल्दी से जाओ, विजिट करो, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, फटाफट जाओ, क्योंकि यहाँ पे जाके आपके बहुत सारे क्वेश्चंस का आंसर आपको मिलेगा, आपकी बहुत सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व हो जाएंगी। विजिट करने के लिए आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए, जहां पे हमने एक वीडियो का लिंक दिया है जिसमें आपको कंप्लीट इंफॉर्मेशन दी है कि आपको किस तरीके से हमारी एप्लीकेशन को यूज करना है और उसके फायदे क्या हैं। सारी चीजें आपको उस वीडियो में पता चल जाएगी। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।